Audio Jungle.
नमस्कार, NEWS20BIHARKIAWAZ में आपका स्वागत है। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर बिहार के Samastipur जिला से आ रही है, जहां मथुरापुर थाना क्षेत्र के मथुरापुर गोलंबर के पास प्रॉपर्टी डीलर रोहित कुमार उर्फ लाल की हत्या से आक्रोशित उनके परिजनों तथा स्थानीय लोगों ने सड़क पर आगजनी कर सड़क जाम कर दिया है। इस दौरान सड़क जाम कर रहे लोग स्थानीय पुलिस प्रशासन के खिलाफ जमकर नारे भी लगा रहे थे। इस दौरान सड़क जाम कर रहे लोग प्रॉपर्टी डीलर रोहित कुमार के हत्यारों की अविलंब गिरफ्तारी की भी मांग कर रहे थे। आपको बता दें कि प्रॉपर्टी डीलर रोहित कुमार उर्फ लाल 6 दिसंबर 2022 को अपने घर पर हुए जन्मदिन की पार्टी मनाने के बाद रोड पर टहलने के लिए निकल गए थे, जहां से वे लौटकर घर नहीं आए। परिजनों ने सारी रात खोजबीन किया, लेकिन रोहित का कुछ पता नहीं चला, जिसके बाद रोहित की मां ने स्थानीय मथुरापुर ओपी में रोहित के अपहरण कर लिए जाने से संबंधित मामला भी दर्ज करवाया था। अभी पुलिस मामले की अनुसंधान कर ही रही थी कि रोहित की लाश बूढ़ी गंडक नदी से बरामद हो गई। मृतक के परिजन पुलिस पर भी कई संगीन आरोप लगा रहे थे। खबर लिखे जाने तक सड़क जाम कर रहे लोगों से मिलने कोई स्थानीय पुलिस पदाधिकारी नहीं पहुंचे थे, जिसके कारण सड़क जाम ही था। अभी तक के लिए बस इतना ही। नमस्कार।
Samastipur पुलिस।